हाय गाइस, मैं हूं विवेक कुमार पांडे और आप देख रहे हैं Learn Codezone. और आप मेरे यहाँ पे ब्राउज़र पे देख रहे हैं कि मैंने एक CKEditor को इनेबल किया हुआ है, ठीक है। अभी CKEditor को कैसे इनेबल करना है ये आपको पता है। यहाँ पे हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि यहाँ पे जो भी हम लोग टेक्स्ट लिखते हैं, मतलब कि जो भी हम लोग फॉन्ट लिखते हैं, वो क्या होता है कि यहाँ पे इसका हम लोग कलर चेंज नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं है कलर चेंज करने का, ठीक है। आप कहीं भी जाइए तो यहाँ पे कलर आप इसको चेंज नहीं कर सकते हैं, या फिर आप इस टेक्स्ट का बैकग्राउंड को चेंज नहीं कर सकते हैं। तो ये इस चीज़ को हम लोग देखेंगे इस वीडियो में कि कैसे हम लोग CKEditor के अंदर हम लोग कलर को या फिर फॉन्ट, फॉन्ट टेक्स्ट को या फिर हम लोग इसका बैकग्राउंड को कैसे चेंज कर सकते हैं, मतलब कि Font color या फॉन्ट बैकग्राउंड हम लोग कैसे चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल सा मैंने एक प्रोजेक्ट बना लिया है। यहाँ पे देखेंगे आप तो CKEditor मैंने इनेबल किया हुआ है और ये आपको पता है कि CKEditor कैसे करना है। तो यहाँ पे CKEditor मैंने डाउनलोड किया हुआ है, वर्जन है यहाँ पे 4.22.1 और ये स्टैंडर्ड है, ठीक है। ये फ्री वाला जो वर्जन है वो मैं यूज कर रहा हूँ, क्योंकि इस, इस वर्जन के आगे मैं अगर यूज करूँगा तो वहाँ पे फिर वो प्रीमियम हो जाएगा, वहाँ पे पेड करना पड़ेगा। तो इसलिए मैंने इसका यहाँ पे यूज किया है जो स्टैंडर्ड वर्जन है कि हाँ आप सभी लोग इसका यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपल मैंने इसका ये जो है उसको मैंने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया है एसआरसी के अंदर। यहाँ पे CKEditor वर्जन के साथ मैंने डाला है और एडिटर डॉट जे एस है, यहाँ पे CKEditor डॉट जे एस है, ठीक है। और ये जो चीज़ है ये है बूटस्ट्रैप का कुछ प्लगइन है, जे क्यूरी का प्लगइन है और जो जे एस का प्लगइन है, ठीक है, और कंपाइल जावास्क्रिप्ट का प्लगइन है। तो इसका कोई खास ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप जे क्यूरी रखते हैं तो बढ़िया है, क्योंकि आप उसको जे क्यूरी में आप उसका यूज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जस्ट मैंने एक क्लास बनाया जो कि कंटेनर है और इसके अंदर मैंने एक जो टाइटल डाला है यहाँ पे CKEditor बैकग्राउंड, जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, और ये वाला जो पार्ट है वो टेक्स्ट एरिया का है। तो ये हो गया टेक्स्ट एरिया, ठीक है। यहाँ पे बूटस्ट्रैप का अगेन क्लास डाला है और ये आईडी, इस आईडी के ऊपर मैंने इस CKEditor को लगा दिया है, कॉन्फ़िग कर दिया है, ठीक है। तो ये हो गया बेसिक जो हम सभी जानते हैं कि कैसे इसको हम लोग को यहाँ पे CKEditor को अपने प्रोजेक्ट में हम लोग को यूज करना होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि हम लोग इस टेक्स्ट का बैकग्राउंड चेंज नहीं कर सकते हैं या फिर इस टेक्स्ट का कलर हम लोग चेंज नहीं कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको दो प्लगइन को डाउनलोड करने की ज़रूरत है, दो प्लगइन को डाउनलोड करके इंस्टॉल करने की ज़रूरत है अपने प्रोजेक्ट में। तो यहाँ पे सबसे पहला जो प्लगइन है वो है कलर बटन। आपको इसको यहाँ से, मैं इसका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, इसको डाउनलोड पे क्लिक कर सकते हैं, तो ये डाउनलोड हो जाएगा। अगेन जब ये डाउनलोड हो जाएगा उसके बाद से आपको पैनल डॉट बटन इसको आपको डाउनलोड करना है, ये भी डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद आपको जाना है अपने प्रोजेक्ट में, तो यहाँ पे ऑलरेडी मैंने डाउनलोड किया हुआ है, तो यहाँ पे दोनों का वर्जन जो लेटेस्ट अभी चल रहा है वो है, ठीक है। तो यहाँ पे CKEditor का ये वर्जन है, मैंने अभी जिप में रखा था, इसको फिर से इसको अनजिप किया था तो ये अनजिप हो गया। और एक कलर बटन है और एक पैनल बटन है, ठीक है। इन दोनों को मैं क्या करता हूँ कि अनजिप मैं करता हूँ, ठीक है। ये आ, मैंने कर दिया पैनल बटन को और उसके बाद से कलर बटन को भी मैं अनजिप कर देता हूँ। तो एस्टेक्ट इसको भी मैंने कर देता हूँ। तो ये आ गया कलर बटन, ठीक है, और पैनल बटन, ये दोनों यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। अभी मैं यहाँ पे जाता हूँ, पैनल बटन को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और बैक में जाता हूँ CKEditor में, और उसके बाद यहाँ पे जो CKEditor वाला डायरेक्टरी है, ये वाला फर्स्ट वाला, इसके अंदर मैं जाता हूँ CKEditor, इसके अंदर आपको मिलेगा Plugins, ठीक है। इसके अंदर आपको इसको प्लेस कर देना इस Plugins के अंदर, ठीक है। अगेन बैक जाना है और उसके बाद से यहाँ पे कलर बटन हो गया, उसके बाद से आपको पैनल बटन वाले में जाना है और पैनल बटन को कॉपी करना है यहाँ पे और बैक जाना है और उसके बाद अगेन CKEditor में सेम प्रोसेस जो आपने पहले फॉलो किया था वही सेम प्रोसेस यहाँ पे फॉलो करेंगे। अच्छा ठीक है, ये तो मैंने ऑलरेडी कॉपी किया था पैनल बटन, हमको चाहिए कलर बटन, ठीक है। तो कलर बटन ये है, तो कलर बटन को मैं कॉपी करता हूँ यहाँ से, बैक जाऊँगा और स्टैंडर्ड CKEditor और Plugins और यहाँ पे मैं इसको प्लेस कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया कलर बटन और यहाँ पे आ गया Plugins, ठीक है। ये दोनों आपको इंस्टॉल करना यहाँ पे ज़रूरी है, दोनों को आप एक्सट्रैक्ट करेंगे और इस Plugins में आप इसको डाल देंगे, ओके। और उसके बाद आपको जाना है यहाँ पे प्रोजेक्ट में, यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आपको करना है क्या कि CKEditor को कॉपी करना है और जस्ट इसके नीचे CKEditor डॉट और यहाँ पे आपको लिखना है config, config dot extra plugins, ठीक है, और इक्वल टू, और यहाँ पे आपको दे देना है कलर बटन, कलर बटन, ठीक है। यहाँ पे सेमी कॉलन आप लगा देंगे। उसके बाद आप इसको सेव करेंगे और इसको अभी जाके हम लोग रिफ्रेश करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिएगा तो ये हम लोग आ गया, ये टेक्स्ट के लिए आ गया और यहाँ पे बैकग्राउंड के लिए आ गया। अभी एक एग्जांपल के साथ देखते हैं। यहाँ पे मैं लिखता हूँ टेक्स्ट टेस्ट कलर, ठीक है। जस्ट मैंने एक छोटा सा मैंने यहाँ पे दे दिया और इसका पहले मैं क्या करता हूँ कि बैकग्राउंड में चेंज कर देता हूँ। तो बैकग्राउंड में क्या करता हूँ इसका मैं यहाँ पे थोड़ा सा जो स्ट्रॉन्ग साइन है इसको मैं दे देता हूँ, ठीक है, परफेक्ट। तो ये कलर आप बैकग्राउंड आप जो टेक्स्ट का कलर है वो चेंज हो रहा है। अगेन मैं अभी इसको चाहता हूँ कि मैं थोड़ा सा इसको ऑरेंज कर दूँ, ठीक है। तो ये आ गया ऑरेंज में, ऑब्वियसली आपको दिख नहीं रहा होगा क्योंकि लाइट कलर है, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा ग्रे कर देता हूँ, अब आपको ये दिख रहा होगा।
थोड़ा सा इस साइज को बड़ा कर देते हैं, नॉर्मल से हेडिंग में मैं कर देता हूँ, ठीक है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे कलर बराबर चेंज हो रहा है। अभी मैं इसको अगर चाहूँगा तो नॉर्मल अगर ऑटोमेटिक में करता हूँ तो ऑटोमेटिक इस कलर में आ गया, और टेक्स्ट को अगर मैं किसी में भी चेंज करूँगा तो यहाँ पे टेक्स्ट कलर चेंज हो रहा है। तो आपने देखा कि ये जो दो सिंपल मेथड है, आपको कलर बटन और प्लगइन पैनल बटन, ये दो प्लगइन यूज करके आप CKEditor के अंदर जो ये दो है बैकग्राउंड और टेक्स्ट कलर, इन दोनों को आप चेंज कर सकते हैं। एक चीज़ और यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जो है वो आप CDN के साथ यूज नहीं कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि अगर CDN अगर आप यूज करते हैं तो CDN में क्या होगा कि आप प्लगइन को plugins डायरेक्टरी के अंदर नहीं इंस्टॉल कर सकते हैं, इसलिए आपको यहाँ पे CKEditor को डाउनलोड करना होगा स्टैंडर्ड वर्जन को, उसके बाद उसके Plugins के अंदर जाके इन दोनों को आपको डाउनलोड करके रखना होगा। I hope कि आपको ये समझ में आया और आपका प्रॉब्लम इससे सॉल्व हो जाएगा कि कैसे आप यहाँ पे टेक्स्ट और बैकग्राउंड को आप चेंज कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और अगर आप नए हैं चैनल पे तो नए चैनल को subscribe करिएगा। Thanks for watching this video.